आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का। आपका प्रश्न है, पदार्थ किसे कहते हैं? इसकी तीनों अवस्थाओं में अंतर लिखिए। ठीक है ना? तो आइए हम इस प्रश्न के उत्तर को देखते हैं। ठीक, तो पहले हम पदार्थ अर्थात जो हमारा द्रव्य होता है उसको परिभाषित करते हैं। ठीक है ना? तो पदार्थ या हम इसे कहें द्रव्य। ठीक है, तो यह कुछ इस प्रकार से परिभाषित होता है कि द्रव पदार्थ या द्रव्य वह वस्तु है जो स्थान घेरती है। ठीक है ना? द्रव्य वह वस्तु है वस्तु है जो स्थान घेरती है। ठीक है ना? घेरती है। ठीक, द्रव्यमान रखती है तथा जिसे हम अपनी पांच इंद्रियों में से किसी भी एक का प्रयोग करके अनुभव कर सकते हैं। ठीक है, तो द्रव्यमान, ठीक है ना, द्रव्यमान रखती है। ठीक है, तथा जिसे हम हम अपनी पांच इंद्रियों में से किसी भी एक, अपनी पांच, ठीक है ना, अपनी पांच इंद्रियों में से इंद्रियों में से किसी भी एक या एक से अधिक, ठीक ना, एक से अधिक के द्वारा अनुभव कर सकते हैं, के द्वारा अनुभव कर सकते हैं। ठीक है ना, हैं, द्रव्य कहलाता है, कहलाता है। ठीक है ना, तो इस प्रकार से इसकी परिभाषा पूर्ण होती है। ठीक है, तथा जो इसमें पूछ रहा है कि इसकी तीन अवस्थाओं में अंतर लिखिए। ठीक है, तो जो द्रव्य होता है ये तीन अवस्थाओं, ठीक है ना, द्रव्य तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, तीन अवस्थाओं, ठीक है ना, तीन अवस्थाओं में पाया जाता है। ठीक है, जो इसकी तीन अवस्थाएं हैं वह इस प्रकार से हैं। पहली होती है ठोस, दूसरी जो है वह है हमारी द्रव, ठीक, तथा जो तीसरी है वह हमारी है गैस। ठीक है ना, तो ये हमारी तीन अवस्थाएं होती हैं। अब जो इस प्रश्न के जो भाग में कह रहा है, अंतिम भाग में कह रहा है कि तीनों में अंतर लिखिए। ठीक है ना, तो इन तीनों में जो अंतर है वह कुछ इस प्रकार से है, इनको हम यहीं पर लिख लेते हैं इन्हीं के नीचे। ठीक है, जो ठोस होते हैं, ठीक है ना, तो ठोसों का जो घनत्व होता है वह सबसे अधिक होता है। ठीक है ना, घनत्व सबसे अधिक होता है, ठीक है ना। तथा जो द्रव होता है ठोस की अपेक्षा कम, ठोस, ठीक है ना, ठोस की अपेक्षा, ठीक है ना, अपेक्षा इनका कम घनत्व होता है, कम घनत्व, ठीक। और जो गैस होती है इनका सबसे कम घनत्व होता है, सबसे कम घनत्व, ठीक है ना, जो सबसे कम घनत्व होता है वो हमारा गैस का होता है, ठीक है। तथा जो इनमें एक दूसरा अंतर और देख लेते हैं, ये हमारे इन तीनों ही में हमने एक एक अंतर देख लिया। तथा जो दूसरा अंतर है वह इस प्रकार से है कि जो ठोस होते हैं इनका आकार और आयतन निश्चित होता है। ठोस का आकार और आयतन, ठीक है ना, आयतन निश्चित होता है, ठीक है ना, निश्चित होता है, ठीक। जबकि जो द्रव होते हैं इनका आयतन निश्चित होता है, केवल आयतन निश्चित होता है, ठीक है ना। और जबकि जो हमारी गैस होती हैं, गैसों में ना तो इसका आकार निश्चित होता है ना ही आयतन, ना आकार ना आयतन, ठीक है, ना तो आकार ना तो आयतन निश्चित होता है, ठीक है ना, दोनों ही निश्चित नहीं, ना आकार ना आयतन निश्चित होता है। अर्थात जो हमारी गैस होती हैं उनके ना तो आकार निश्चित होता है ना ही आयतन निश्चित होता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये हमने तीनों में ही अंतर भी देख लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे प्रश्न का उत्तर पूर्ण होता है। आशा करता हूँ आप सभी को उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।